सेश्री का स्टूडेंट बहुत बहुत स्वागत है तो अड़ा एरुडिशन स्टाडीज दे ओफीशिल चानल दे उपर जिद्धा की असी क्रैश को स्टार्ट किता हुए है बिटिश इस्ट इंडिया कमपनी इसने किस तरह इंदिया दे अलग अलग हिस्ट्यां दे उपर कब्जा किता है इस दे बारे देविचे चर्चा कर रहे हैं और इस दे संदर्ब देवी चसी किते पोंच के सी लास्ट पंजाब दे उपर एंड मैं तो नूँ क्या सी कि जदो इस पंजाब देवी चांपनी नोँ कावर करांगे यहनी ब्रिटिश इस्ट इंडिया कमपनी ने पंजाब नो किस तरह नेक्स किता त उसंटर मसी पंजाब दे इस्टियों इन डीटेईल कंवर करना हैं बिकार्च फूर- पंजाब एक्जाब इस पार्ट इस वेरी मच इं 7 और 8 लेक्चिर नहीं देखिए मेक शूर कि पहला तुस्यों साथ लेक्चर जरूर देख लाना ओके बिकर्स हिस्टी नो अगर तुस्य अगर तुस्य अगर तुस्टोरी लाइन करते हो तो उन्हों जाधा इजी रग दिया ओके डैर इस वाए डे वन तो स्टार्ट कर दिना और मैं अंदे विच बहुत ही जाधा डिटेल देविच तुन्हों कवर करवान दी कोशिश किती हैं मॉडन हिस्टी नो और मैं पूरी ट्राइ कर रही हैं कि जदो तोड़े एक्जाम हुन दाया ते उस ते विच अगर हिस्टी एक पार्ट है ता कोई भी एदना दा अगर तुसी जरूर देखलाना अगर तुसी न्यू हैंगे चैनल थी ता सब्सक्राइब करके एंड बैल आइकन उ प्रेस काले ना सो दार कि तोन्हों जो ओन वालियां वीडियो जै और ना दी नोटिफिकेशन टामली मिल दी ता आज दे यसी पार्टिकुलर सेशन दे वि अगर इसी गल कर देयां बंदा सिंह बहादर दी ता एक पिक्चर देविच किस तरह आंदेने यानि कि सिख हिस्ट्री देविच अना धी एंट्री किस तरह हुंदी है तथे को गुरु गोबिन सिंग जी जो है गया है आज संसार नू स्तारा सु आठ्टे विच अलविदा क गुरु मनोगे ता उसतो बाद फिर जेड़ा रिलीजिस गुरु रहे सिखा दे आज तक ओ कुन है गिने गुरु ग्रण साहिब जी राइट ते जेड़े गुरु ग्रण साहिब जी है एननना किस दिन डिकलेर किता गया सिगा थर्ड ओफ ऑक्टूबर 1708 नू गुरु साहि अलविधा कहना सिगा उस तो पहला पहला एक इदर पहुंचे जी नदेड पहुंचे क्योंकि एना साउथ वाली साइट वेजट करन ली गए सी ओके और एथे ही नंदेड नाम दी जगां तो डिली इंपोर्टेंट रहेगी याद रखना ओके ता नंदेड नाम दी जो जग वावित होई सी ठीक है और एनना नुप पता चलेया कि किस तरह जड़ी मुगल एंपरर से गिया है उनना ने टाइम टू टाइम सिख गुरु सहबाना देड उपर ओना देड फामली देड उपर किस तरह तरह तशद्दत आही है ठीक है तो एनना ने अपना मोटो बनालेया अगर तुसी गाल कर देड़ा नाम एता फिर हैगा सी लचमन देव है ना बाद देविच फिर मादो दास भी बने पर पॉपलर ली ए बंदा सिंह बहादर दे नाम देनाल प्रसिद्ध होई सी ओके और बंदा महादर जीवे में तोन्हों दस्या की मुगला नू उनना दे कि लीडर बनके नाने उननों जो है रस्ता दिखाया ठीक है और जदो गुरु साहेब एनननों पंजाब देवाल पे जन लगे सी ओधो उननने एनननों पंज एरोज दिते ठीक है अपनी बोधे विचो और एक खंडा साहिब दिता और एक दिता नगाडा ठीक है ताकि एननना पावर दें श्मल्ज नेन और फिर गुरु शाहिब नेना पाई विनोध सिंग पाई काहन सिंग पाई बाज सिंग पाई दया सिंग और पाई रन सिंग अनना पंजा नू उनननों एकम दिता कि तुसी बंदा सिंग भाधर देनाल आस पूरी ज़िगार नेवेचे साथ सब्सक्राइ़ देख़ सब्सक्राइब ता एनादा बर्थ कदू होया 27th of October 1670 देविच केड़ी जगा ते रजाओरी नाम दी जगा जो मिलेगी तो अनो पुंच J and K देविच जमु एन कश्मीर देविच बर्थ नेम एनादा की सिगा लच्मन देव और असी हुने किता गुरु गोबिन सिंग जी ने एनना नो केड़ा नाम देता सी गुर्बक्ष सी और वैसे अनादा विच जे बेरागी माधो दासवी नाम जो है ये चल्लया सीगा और बाद दे विचे बंदा बहादर दे नाम देनाल परसीद होयने अगर असी देखिए कि अना दी डेथ कदू होई है 9th of June 1716 नो डेली दे विच अना दी डेथ होगी सी और अना दे स्पाउस कोन सी सुशील कोर ठीक है देखो बंदा बहादर जो हैगे ने ठीक है अनने बहादर सी कि अननो जड़ी वाइफ मिली ना बहुती सुशील वाइफ मिली जिस दे विच बहुत सारे गुण सीगे ठीक है सुशील कोर होगे अना दे स्पाउस ओकी अप्टर दाट अगर बेटे दी गल कर देया तो एना दा इको एक बेटा सी गा अजे सिंग ठीक है और लास्ते विच जदो असी पढ़ांगे कि बंदा सिंग बहादर नू जदो अरेस्ट कर लिया जांदा है शहीद किता जांदा है तो दो एनना नू तोड़न दे लही जो एनना दे बेटे है अजे सिंग एनना दे टुकडे करके है ना और एनना दे गले दे वीच पाए जांदे ने ठीक है एनने जादा तसी है दित्ते जांदे है फेर भी बंदा बहादर अपने तरन तो डोल दे नहीं ठीक है उस तो बाद एनना दे फादर दनाम की है राम के जी सुशील कौर बड़ी सुशील वाइफ मिली सियाना ओके हां जी ता हुन ए ओवले प्लेसी है जिन्ना दियुपर धीरे-धीरे करके बंदा सिंग बहादर ने कब्जा किता सिगा ठीक है ता एवले सारे मतलब की जिन्ने की समाना दी लडाई है सडोरा दी लडाई है ठीक है ता हुन नसी एन्ना दियां बैटल्स नू देख लाने है बिखास बैटल्स तो अलोड ओफ क्वेशन्स आर देर जड़े की क्वेशनेर देविच पाई जान्दे इन इक्जाम्स ओके ता एन्ना दी पहली बैटल पुछी जान्दी है कि बंदा सिंग बहादर दी पह और मुगलां दे विचकारे लड़ाई होई सिगी और बंदा बहादर दा पहला अटैक सिगा और जदो ए अटैक उन्ना ने किता एन्ना देना सिरफ और सिरफ पांज सिखां दी आर्मी सी ठीक है देखो 1708 दे विच जो बंदा बहादर है है ना ए सिख आर्मी दे लीजा बन घेए ते रा दे विची ना फेना ने की किता पहलना एनने जो खांडा नाम दे जगाया और थे थोड़ी देली कैम्प लगाया आफ्टर देट ए पोंच गे सोनी पत ठीक है जदो ए सोनी पत पोंचे ता ओथे एनना ने की किता ओथे एना ने मुगल ते डिरेक्ट अटैक क किता चालेंज किता ठीक है और एस बैटल दे विच जो बंदा बहदर हागी है एना दी जित्त होई सी ओके आफ्टर दैट रा दे विच एक पूना नाम दी जगह है जित्ते ना बंदा बहदर नू की पता चलिया कि जो मुगल आर्मी हागी है एना ने अपने कैम्प लगाए ह होग ठीक है और एना दे को लो बहुत ज़्यादा पैसा सीगा इड इस ताइम ठीक है ता फिर बंदा बहदर ही कि सोच्या कि लेए अपनी आर्मी ठीक है आपने सिक रेजिमेंट देलिया की चाहिए दा सिगा ओविसली पैसा चाहिदा है ना हत्यार चाहिए थैए ता इसलि तक ता दोनों ही ऐस दिन आरान्द गिया राइट सो निपत्त बाद आगी समाना ए होई हाँ 26 ओफ नवेंबर 1709 दे विच्छ और राइट सिखान देवलनों कौन लड़े ऑबिसली बंदा सिंह बहादर और मुगला माली साइड तो लड़ेया जी वजीर खान एंदा नाम काफ अना है ना एक सिटी दे विच्छ शिरगुरु तेग बहादर जी जो की सिखान दे नोवे गुरु है ठीक है एनना दे बारे विच असी डिटेल किती सी जदो सी सिख इस्टी दा फरस्ट लेक्चर ले आं लास्ट टाइम ओल राइट ता जेडे शिरगुरु तेग बहादर चार दिन लगा तार ना लड़ाई चली ठीक है और आखिर दे विच एन दे विच वी कौन जित गे एन दे विच वी जो जित होई है बंदा सिंग बहादर दी होई राइट और एथे ही फेर बंदा सिंग बहादर ने जानदो है की किता जदो एनना ने समाना दे पर जित प्रापत कर ली ना ता एनना ने फते सिंग दिए को फते सिंग वी नाम याद रखना और आपके किता आप चल पे सरहिंद वालनू है ना और अथे की करना चांदे सी एथे नहीं वाला बंदा वजीर खान ठीक है वजीर खान दे जुलमा दा हुन बदला लाना चांदे सी ठीक है ताइशल ही केडे वाली साइड हुन चल आफ्टर दाट एना दी जो नेक्स बैटल अन्डिया एंड वेरी मच इंपोर्टेंट बैटल केडी याजी बैटल ओफ चपड चिडी एक अधो हो रही है 12th of May 1710 देविच होई ओके और चपड चिडी जो है ना एम महाली दे निडे तो आनू एक पेंड मिलेगा राइट और बाज सिंग जी बिनो सिंग जी पाई फते सिंग जी ठीक है और मुगल्स वाली साइट तो कोन होएगा वजीर खान ओर्राइट ओके ता जो बंदा सिंग बहादर है गिया है एना ने एस चपड चिडी दिल लडाई तो बाद जो अपनी कैपिटल है एक इस नो बनाया मुख पुर्णू बंदा सिंग बहादर ने कैपिटल बनाया ऐसे नाम बाद दे विच ना लोगड पैजेगा ठीक है किला लोगड केडी जगा तेंदी लुकेशन है हर्याना दे विच ताहु नसी गाल कर रहे हैं चपड चडी दी बैटल दी राइट इस बैटल दी विच जड़ बन्दा सिंग बहादर बिकाज जदो तुसी चपड चडी दी गल कर देओ तसा नो पता है कि चपड चडी दी जए लड़ाई है ए बन्दा सिंग बहादर दी सरपरस्ति दे अंडर होई है राइट बट एते तुसी याद रखने है कि वजीर खान मार्या जरूर गया पर किन अपना पहला जो राज एस्टाबलिश कर देया पंजाब दे विचे ठीक है ते फिर एन्नू 1715 दे विच कदो स्ताना सो पंद्रा दे विच बंदा सिंग बहादर दी एक्जीक्वेशन तो बाद वापिस लेले जाले है बाई मुगल्स ओके हां जी अगर इसी चपड चेडी दी विक्ट्री दी गल कर देया ता इस तो बाद हुन बंदा सिंग बहादर सरहिंद दे फोट दे उपर अटैक करन दी लई करीब मतलब दो करोड रुपे लुटन वास्ते ट्रैजरी वाल चाल पन दी है और उत्थो फिर एन्ना ने लुटे सी किनने उस टाइम दी गल कर र दे विच्छ हो इसी ओविसली और दूसरी साइड कंबाइन्ड फोर्से सी किनना किनना दिया सैयद एंड शेक्स दिया ठीक है सडोरा नाम दी जगान दे उपर ही ये बैटल हुई और बंदा सिंग बहादर जो है एन्ना ने आसमान खान नू हरा दिता सिगा राइट और उस और दूसरी साइड कोन है साइड और शेक्स दूसरी साइड में लीडर दा नाम याद रखोगे आसमान खान तो बाद उस जगान नू कतल गड़ी दे नाम तो जाने आ गया तो याद रखोगे इट इस सडोरा ओके किस तरह दे विच एक क्वेशन जरूर ही आ रहा होने कि जड़ा ओसमान खान है आनू भी बंदा सिंग भादर ने मारया बटे है कुन? ता देखो एकना परसन होंदे सी कौन? पीर बुद्धुशा ठीक है? पीर बुद्धुशा ओल्राइट और जड़ी पीर बुद्धुशा सी गे एक गुरु गोबिन सिंग जी दे फ्रेंड सी ठीक है? असी जदो लास्ट नेम पढ़या सी कि गुरु गोबिन सिंग जी ने साथ दिता सी ओके इस ते लही फिर जड़े ऐसमान खान है एनने की किता एनने पीर बुद्धुशा जी नुना मरवा दिता सी ओल्राइट किस वास्ते क्योंकि एनना ने दस्वें पार्शादा साथ दिता इसलिए फिर बंदा बहादर ने ऐसमान खान नू बैटल अफ बहादर एनन मुगल लीडर कोन है कवर खान बहादुर्शा एन देवे जो बंदा बहादर है गया है एननने की कितना मुखलिस पूर्दय उपर जो है क्याप्चर कर लेया ठीक है और फिर एदा नाम रख्या गया लोगड ओके जड़े सिख है गी ने ओ फिर आस नूमी बाद सिंग जी बिनौ सिंग जी ठीक है एह हो जानगे मुगल वाली साइड तो आजेगा शामस खान ओके हां जी तहुन तक ना तुसी याद रखो कि इस बैटल तक जो बंदा बहादर है गये ओल्मोस्ट लाहोर दा जड़ा इस्ट वाला एरिया है ठीक है सारा दा सारा एर उस वाली साइड वद दे पेसी रास्ते विच ते हुए राश्ते विच एही जो शामस खान है एन्हा ने अटैक कर दिता क्यों कि तसी क्योंकि यह नो लग रहा थी कि जो बंदा बहादर है गया है बहुत ही जादा तेजी देनाल अपना विस्तार कर देपीने ठीक है जो य जित किनना दी हो रही है अगेन 6 जो है गें वो बैटल ओफ राहोनु भी जित जान देनी आप्टर जैट गल करांगे सी बैटल ओफ जम्मु दी हो रही है 17 एंड 12 दे विछ जम्मु और कश्मीर दे विछ आनू पता है बन्दासिंह बहादर जो है गें एनना दा जन्म भी होय तो इस तो बाद असी गल कर रहे हैं जम्मू दी बैटल दी ऐस पैटल ची हो रहे है अचानक अटैक किता जान दाया मुगल जर्नल वन नाम के जी जकरिया खान बहुत इंपोर्टेंट परसन याद रखना है ठीक है एनना ने शिखान देपर अचानक हमला कर दीता और उस और जेडे पाग संग जी हगया है यए एनन नो कैप्चर कर लिया जानदा है जो है फिर एनन नो एक्सी क्यूट कर वा दिन दा थेक है कीना नो मरुट गभा एक जान जान पाग सिंग देटल ऑफ जम्मू ऑलराइट ओके दैन आज जानद है बैटल ऑफ राहु ऑन सिर्ट कर चुकियां है ना बिल्कुल कर चुकियां शामस खान वाली एनों छोड़ देयां अगे चलांगे अगे हैं बैटल ओफ जलालाबाद इस सेविंटीन हंड़र्ड एंड टैंडे वी चुन दिया हैं मुगल फोर्सीज जो है गियां एंदे विच कौन कुन हैं जलाल खान रोहि सेविंटीन हंड़र्ड एंड फिफ्टीन दे विच अंदे विच मुगलावलों लड़ रहा है कौन अबद अल समत खान देखो जो बंदा बहादर हैं ने ओस टाइम अम्रिस सर्वाल जो हैं छोटियां छोटियां रेड्स कर दे पेशी ओके ते मुगल जो है एनना ने सोच कि असी पहला भी ट्राइए किता हैना शामस खान ने ट्राइए किता सी बट ओ एनना नो मार नी सके सी हैना तक क्यों ना सी एकवार फिर तो अटैक करके देख दियां ठीक हैं ता फिर बंदा बहादर जो है गया है एनना ने की किता एनना ने गुर्दासपूर्दे फोर्ट सिगास के लिए दा कि दुबारा ओदे विच दाखली नहीं हो सके ठीक है ता फिर उनना ने ओदो गुर्दास नंगल दे विच एक परसन सी एनना दे बारे दे विच ना कोईशन पुच्छा जान दा है इसलिए एनना दा नाम तानो टू हंडड़ परसन याद रहना है कि दे कोल पहुंच गी फरुक्षिर को लो फरुक्षिर दे बारे असी किता सी ना ओही वाला बेवकुफो डरपोग मुगल राजा है गया जिसने मैगना काटा दे दीता सिगा हना किन्नू ब्रिटेश इस्ट इंडिया कंपनी नू एद्दा ना फर्मान देता सिगा कि त 1717 देविच अगर तो नू रिमेंबर होएगा असी पड़े आया हना मोडन हिस्टी देविची एही वाला जो फरुक्षिर है एननू जी खबर मिल जांदी है कि एथे ना लडाई स्टार्ट हो चुकी है राइट ओके ताहुन जिने फरुक्षिर को ले खबर पोंची ता फि स्कासिटी होन लग जांदी है ना उनना नू फूड मिल दे ना उनना दे बेसिक नीड्स पूरियां हुन दिया और काफी सारे अधना दे सिक्ख हुन देने जो की पुख देनाल ही मार जांदेनी ठीक है तो फिर जो बंदा बहादर है गेनी एनना नू साथ सो चाली सिखां सिक्खतन देनाल पकड़ जान दे ठीक है घड़ता जाओ घूं और जदो और याद रहेली सिखार गया गया रहेगी गुर्दास नंगल जो की सेवंटीन फिप्टीन दे विच होई है और एनन नुना ऐस गुर्दास नंगल तो पकड़ के किते पेशता लाहोर पेशता थोड़ी दिन नुन लाहोर दे विच रख्या बाद विच बंदा बहादर एनन देज़ेड़ी इनन नुना डैली शिफ्ट कार देता गया और एनन इंचार्ज सारीय चीजांता कौन सी गा जकरिया खान सीगा राइट जेड़ा के ननुन एक्जीक्यूट करना चांदा सीगा और राइट ता जकरिया खान दे अंडर एनन नुन डैली पेश दिता और उस तो बाद फेर जड़ी सिख गया ए उनना नुन मार दिता जानदा सीगा और फिर एदा करके ना एक हफ्ते दे अंदर अंदर ओल्मोस सारे ही सिखान नुन इनना ने खतम कर दिता ठीक है ते जेड़े हैंगे सी बंदा बहादर एनना धिनाल चबभी कमपैनियन्स होर सीगे एनना नुन एक महिने बाद मार या गया सी ठीक है पहले एनननों बोल गया कि तुसी इसलाम तरम नुन कबूल कर लो पर एननना सारे ने ही मना कर दिता फेर बंदा बहादर नुन बोल आ गया कि अगर तुसी एवाला इसलाम कबूल नहीं करोगे ता अनु अपने बेटे आजे सिंग नु मारना पहन आ ठीक है पर एणा ने आब्वेशली फिर रिफ्यू स किता तब जेडा एणा Daha ने बेटा सी ना Venा ने दिल कड लया ठीक और दिल कड के फिर बंदा बहादर जी दे सामने निकाला गया सिगा ओके और फिर एन्ना दे गले दे विच पाया गया एन्ना दे मूह दे विच उन्दा फ्लेश पाया गया आयमीन बहुत ही जादा बुरी कंडिशन से उस टाइम थीक है तब फिर एन्ना दे जड़े हाथ है यह पैर है गया उना नू कट दिता गया फिर वी एनने तसी है तो बाद वी जड़े बंदा बहादर है गये ने ओक यह काम रहे ओके और एनना दी बॉड़ी छोटे-छोटे पिसिस दे विच कट दिती गई और उनना ने फिर तरम दी खातिर अपना सेक्रिफाइस कार दिता र सब्सकाइश कोश्य कित शांते है तो यह पेले घुरु साहिबान शाय खाल शेगुरु गोभिन सिंग सी और दोना ले नम दिऊपर ही बंदा सिंगाहां ने सिक्व credibility कि把 भी उन्हां सब्सकारई ऍलेलां के त elabor is सिस्टम है जो बंदा सिंग बहादर ने खतम किता ता याद रखोगे जमीन दारी सिस्टम खतम किता गया सी और राइट ओकी इस तो बाद जो फरुक्षियर है एनने केड़े परसर नो पेजा सी ता कि बंदा सिंग बहादर नो मारया जा सके ता यह सी हुने किता सी कि बंदा स समत खाननों कि बंदा शिंग बहादर नूं मारने उंकी देखो जेडी सिख फोजनों बंदा शिंग बहादर ने पिरोगे रख्यां आसी कठे करके रख्यां यह उनाइट हैगे सी जदे नलकी है गया एक ठे जो है ने हर चीज़ लड़े थाद्या और आशी देख्यां कि काफ बहादर नहीं रहेंगे ता फिर एना दा कोई लीडर नहीं रहेगा जो एना नो प्रॉपली गाइड कर सके है ना ओके ता फिर दो जो है इंपॉर्टेंट जो फिगर्ज ने वह साढ़े समने आन गिया केडियां केडियां पहली है तत खालसा दूसरा है बंदई खालसा ठीक है तत दा मतलब के उन्द है तत दा मतलब उन्द है प्योर या फे ट्रू ओके ता एना एक सिख और्गनाइज़ेशन सीगी राइट एननू कदो फॉर्म किता गया जदो शिर गुरु गोबिन सिंग जी जो है गया अकाल चलाना कर गे सी उस तो बाद फिर एनना न बंदा सिंग बहादर दे जड़े चेंजीज किते होए सी यानि बंदा सिंग बहादर ने ना सिखिजम दी पॉलिटिक्स दे विच थोड़े बोट चेंज किते सी जिन्दे अगेंस्ट सी गे कौन तत खालसा ठीक है ता देखों बंदा बहादर ने खालसा ट्रेडीशन दे बंदा सिंग बहादर ने जो है रेड कलर दा बाना बाना मतलब अटायर ठीक है ओ पांडी रीत शुरू किती सी ऐस वस्ते जड़े मुगल्स है गया है उन्ना देनाल लास्ट डिफैंसिव बैटल जदो होई ठीक है ता फिर उस टाइम दे दोरान बंदा बहादर नो ना काफी सारे प्रॉमिनेंट से खह गया है जड़े की साथ छड़ के चलेगे जिमेंकी बिनो सिंग काहन सिंग ठीक है एन्ना देनाल होर भी काफी जने सिगे एन्ना ने एन्ना ही प्रॉब्लम्स करके एन्ना चेंजिज नू एकसेप्ट ना करन करके बंदा सिंग बहादर ना साथ छड़ दिता सिगा ओके अच्छा इस तो बिना एथे तो नो एक होर नाम दिख रहे है बंदाई खालसा एन्ना नू बोल्ले जान्दा सिगा बंदाई खालसा ठीक है तो देखो जेड़े गुरु गोबिन सिंग जी सीना एन्ना दे एन्ना प्योर फॉलर जिन्ना बले से पहलना गल किती है जेड़े बंदा बहादर जी चेंजिज नू एकसेप्ट नहीं कर रहे है उन्ना नू बो थीए तो फिर पाई मनी सिंग जो आगे है न नू नहीं की किता एन्ना ने थोन नहीं तड़्या विचकार सुला करन वस्ते बहुत ही एहम पुमिकानी बाई सी ता एवी पुच्छा जांदा हुंद है कि जो तत खाल्सा एंड बंदई खाल्सा है गया है एनना देवी चो सुलाक रानवस थे इंपॉर्टेंट रोल किन्ना ने प्ले किता ता याद रखोगे पाई मनी सिंग्जी ने ए रोल प्ले किता सी ठीक है तत खाल्सा और बंदई खाल्सा तो बाद अगली टर्म आंदिया जी सर्बत खाल्सा वेरी मच इंपॉर्टेंट टर्म ठीक है एंदे वीच अंदे लिटरली मीनिंग की हो गया फिर एंटायर सिख नेशन और तुसी देखोगे कि एप पलिटिकली वी बहुत जादा इंपोर्टेंस रखदा सी सर्बत खालसा ठीक है सिखिजम दे विच इनने सर्बत खालसा बाई अनुल मिटिंग होंदे सी मतलग एक साल कि एकठे विच दल्वार मिटिंग कर दे सी केड़ी मिट में सर्बत खालसा मिटिंग सुन्दियां सी ओकी ते जड़ी पहली सर्बत खालसा है गी है एंदी मिटिंग किन्ना ने बुलाई सी शिरगुरु गोबिन सिंग जी ने बुलाई सी 1708 तो पहला ही और फिर बाद दे विच की होया महंत सिस्टम नू खतम किता गया सी गा सिगा सिखेजम दे विचो अकाल तक दे जथेदार नी है किसी ठीक है अकाल तक मतला अमरिस सर्दीगाल हो रही है थे ठीक है ता अमरिस सर्दे विच अकाल तक दे जथेदार नी है गे है बलकि सिरफ एक सिख लीडर सी गे एंदा दी रहनुमाई दे विच मीटिंग बुलाई गे 1720 दे विच सर्बत दी और राइट एसे ही सर्बत खालसा दी मीटिंग देविच जड़े तेजा सिंग पुचड एनना नू जथे दर बना दिता गया अकाल तखड़ा ठीक है ता इस सारे ही फेक्ट बहुत ही जादा इंपोर्टेंस रखनगे तो आड़े पेपर पॉइंट ओफ यू दिनाल इसल हुने की किता कि जो बारा मिसला है एहे प्लस दल खालसा एस सारे जोने मिल के की कर दे सिगे सर्बत खालसा दी एक साल देविच दो वार अमरिस सर देविच मीटिंग कर दे सी ता एथे फिर जो दल खालसा दी जो टॉम आई है हुने सी उसते बारे देविच गल करांगे ठी दिसी ठीक है कठियां मिलके 12 फिसला मिसला की कहां दिया सी गया दल खाल सा ओके और अठार में सदी दे वीचे अपरेट कर रहा सी गा 1785 तो असी तक के काफी जादा पंजाब रीजन दे वीचे चल लिया है ओके हां जी ता जदो सी गल कर रहे हैं 1730 दी ता जो जकरिया खान ब अब रख दे सी ठीक है एनना दा काफी जादा इंफ्लेंस सी गा इन पंजाब रीजिन ता फिर जड़ा जकरिया खान है एनने की सोच्या कि मैं ना सिखा दिनाल अपने चंगे सबंद बनांदा बटे केड़े सी गें ए ओ हैं कि मूदे विचता शैद हैं ठीक है पर उन दे पिच्वी जैर है एक अम कार्या सिखा कुन जकरिया खान ठीक है ता एनने सिखा नो एक जगीर ओफर कीती राइट एक लैंड ओफर कीती ता एनने नाले भी बोलया कि तो नो मैं जगीर ता देना चांदा ही है उस दे नाल नाल जेडा भी तो अड़ा लीडर होएगा उननो मैं नवाब दी पदवीवी दे मांगा ठीक है ता फेर ना सरबत खासा दी मीटिंग बुलाई गई एथे पूरी तरह डिसकरिया खान ने ओफर कीता है कि एदे बारे असी की करने है ठीक है ता उससे दे विची जो कपूर सिंग है एनननू सिखा ने अपना लीडर चोल लिय पर जो कपूर सिंग है एनननू केड़ा टाइटल दे दीता गया नवाब दा टाइटल ऑल्राइट ओकी और एननने बोल लिया कि हुन ना सानू सिखेंगे ने सानू सार्या नूहीं जो अच्छी तरह युनाइट होके रहना चाहिए ठीक है ता फिर एननने की किता एनना दी एड्मिनिस्टेशन अच्छी चाल सके सिखांदी आर्मी दी ओदेली एनननने दो गुरुप बनाएट दोना गुरुप्स दा नाम तुसी अच्छी तरह याद रखना है बिकल पुछया जांदा हुनदा है ठीक है पहला गुरुप है तरुना दल ठीक है दूसरा गुरुप पैड है बुड़एज बुद्धा अगर तुसरे दोन्नों डलादी गल करुगे किड़े कुंते तरुन दल ढेंड अट न ड now इननननके दल खाल सा भुल्या जांदा सी ठिक है यानि की बुढ़ा दल अलग क्यों तरुन दल अलग क्यों दल खासा कठा क्यों नहीं बोला गया तद देखो एदे विच की सिगा सिख्ण दे विच ओवले आर्मी दे परसोनल जिनना दी उमर 40 साल तों जादा हुन दिया ठीक है और जेड़े सिख्ण दे जो हुन दे है जेड़े 40 साल तों गाट दी उमर दे हुन दा सी ओन दा तरुन दल जो है और ऐसे ही एक्सपीरियंस दे बेज दे उपर तरुन दल जो है नोजवानना दा जो दल जी उनना ट्रेन कर दे सी ठीक है for wars and battles आफ्टर दाट जो तरुन दल है एक ही कर दे सी और पैट ट्रोप्स दे तरह कम कर दे सी आर्मी तरह कम कर दे सी यानि कि लड़ाइआं दे विच जो पार्टिसिपेट करना है एक उन करदा सी तरुन दल करदा सी ओल राइट जदो फेर कपोर सिंग जी चले गए ताउनना तो बाद किन्ना ने जो है चार्ज संबालया दल खासा दा जस्सा सिंग आलू वालिया जेडे की बहुत ही जादा निडर और बहुत ही जादा रसूख रखन वाले जो है पंजाब देखो मिसला ना बारा एदान या स्टेट सुन दियां सी सिखा दियां जडियां की अठार्मी सदी देविच बहुत जादा उपर वालनू बदरियां सी यानि की एना दूपर किसे दा अधिकार नी सी आपस देविच इंडिपेंडनेंट सी राइट ओके एकना स्विस टॉयन पॉलियर उके एनने डिस्क्राइब की किता है का मिसल्स नूँ एनने मिसल्स नूँ बोल्या कि ये नैच्रल ना अरिस्टोक्राटिक रिपब्लिक सी गा ठीक है जिनना दा अपना ही सविदान है अपने रूल सी गे ओके ता इस तो बात देख रहे हैं कि जेडियां मिसल्स है गी सिख अगा क्योंकि उनहीं किसलां कोलेक्टिव हो जाने हिति उन्नों की बोल्याजाएगा डल خाळशा बोल diffic़ा पता सी अंख् सर देविच साल च दो वार हुंदियां सी इस तो बाद सब तो मोस्ट कोमन सिस्टम जड़ा पेमेंट दा जिवे कि उन मिसल है उन्ना देविच सिक्स सोलजेर्स सी तनकाँ गाए ज है जो है मेल सिस्टम की उन्ना इस देविच सोलजेर्स आंज को सा सब्स bend on ओना दी नाल फिर एना दी जो खर्चा है एना दी जो सेलरी है वो पे किती जान दी सी बेड दी तब मिसला तुसी तब अच्छी तरह याद रखोगे। ढूराइट इस तो बाद देखरया एजो मिस्ला है गिया है एनना दी अडमिनिस्टेशन किस तरह थे हुद थे थे ने रिच्छान दी सी अगर आज सी अगर इसी एडमिनिस्ट्रेटिव पॉंट व्यू देना देखांगे तरह अनन दी यहां चार ख्लासी थे पेली है टेन्योर दे सिस्टम सी ओके तदेको जेडियां वी मिसना जो है गिया ने ए लैंड ग्रांट कर दियां सी ना ठीक है और फिर उन्ना नू लो एंड और मेंटेन करन दे लई रिस्पॉंसिबिलिटी किन्नू दे देती जान दे सी जेड़ा वी उस लैंड दा ओनर हुन्दा सी ठीक है ओही देखेगा कि उजो लैंड है गी है और नू किस तरह अश्ताबलिश करने है ठीक है किस तरह आनू बाद देविच बचा के रखने रेवनियू कठा करने सारा अंडर किसे दापका है गयिए और हों फिसी। सब्सक्राइछ का चीफ थीows द्सिक्राइघ देडारी अन् जो तब दारी है या जगीर दारी है किसकी एस किसी का है ऐ गयिए गयि Cornwood जो कीजर प्रेटलिट चीफ मम्लें चीफ थी दें कि अंडर है। और बान समफ है डिय तबबादारी जगीरदारी दी ता ए ओवला सिस्टम है जिस दे विचे मिसल दा चीफ अगों किसे नू लैंड जो है ए दे देंदा सी गाँ एज गिफ्ट ठीक है तो उन्हों तबबादारी एंड जगीरदारी बोल दे सी तहुन से ती गाल करें ना चारह दे बारे दे विच लग लग ठीक है पहला गाल कार्या पत्तादारी सिस्टम दी था इना बेसिक सिस्टम थया एलमिनीस्टेशन दा जो की डिने कर्दा सी एचा बरनदा ंटान के आगच कर्दा सिर्कुन्दी शुर्कुंदा जो इस विच आ ना प्रागिन indicator ऑ dirt वाँ जेडा बाग्की पैसा बचदा सी ओनु सरदारा और मुद्ड सुधार whand वन्ड देंदा सी गा ओके और सव्धार की करत呢 सर्दार अगों सुर्कुंदान वन्ड देंदे शी तर्थे ने की काई सक्तनीचे त्यक्ष्ड सड़ों हुआ पैसे दी और फेर जड़े सुर्कुंदन दसी एक ही कदा सी एक ये कुड़सवारा नुदे दन दसी ऐस तरह करके आना दा सेलरी दा सिस्टम चलदा सी यानि कि किस तना दुबारा देखो ये सुर्कुंदन कोन होगे जड़े की कुड़सवारा न दी टोली दा हैड होएगा सब तो पहला ता गल कर रहे हैं मिसल दा जो चीफ हुन्द है ठीक है पहला ता ओ मिसल देले ही जो खर्चा और रखलन दा सी उस तो बाद ये निच्चे किनू देदन सी सरदारा न देदन सी अच्छा एं और कोड़सवारा न दे दना सी और फिर जडे सरदार होंदे सी के सुर्कुंदन को हैना फिर जडे सुर्कुंदन होंदे सी आपने जो निच्चे की कुड़सaşर हों दे सी उनना के छोटी के रहांद दोस्तन दीच कार देन दे सी ऐे कि दिनंतches और सरदार शामिल होंगे जिनना देखोलो बहुत ही छोटी गिंती देविचे कवेलरी मैन ता रहनेगे यानि की कुडसवार ता रहनेगे ही रहनेगे उस दे नाल नाल एनन देखोलो कवेलरी मैन दे लहीना इंडिपेंडेंड बॉडिज भी हुंदियां सी गा राइट केडियां बॉडिज जेडियां की अपनी मर्जी दे नाल मिसला दे नाल अटैच होंदियां सी देखो जेड़े ता पहलना पो उपर गल किते हैं पत्तादारी देवेच रफ़ा रहां दी है यह ओक रफ़ार है जेड़े की इकतरह ना जॉब कर देने ठीक है पर जदो तुसी एथे गल कर रहे हूं इस दे विच ओवले तक कविल्री मैन रहां गे ही जड़े जॉब कर दिया है इस दे नाल नाल ओवले परसन भी शामिल होंगे जड़े की अपनिया इच्छा दे नाल सेवामा देना चान दे सीगे मिसलानों ओके ते जड़ी मिसल दारी परनाली है एंदे विच सरदारान दे उपर लागू होंदी सीगी कि जो अपनी मर्जी देनाल मिसल देनाल जुड़े ने ओके और एनना ने अपनी जो जमीन होंदी है इं मिसल दी सेवा दे विच दे दिती होंदी सीगी और अगर मानलो एचान कि नई जी होना सी ऐस मिसल द इस तो बाद गल कर रहे आपा तबादारी सिस्टम दे बारे देविच ता ए ना ओवली लैंड देलेई सिस्टम हुंदा सी जेड़े की मिसल दा जो तबादार हुंदा है ओंदे डिरेक्ट कंट्रोल देविच लैंड हुंदी सी ठीक है हुन एन्ना नू तबादार कौन लिऐ हुन दे सिए गिफ्ट दे मिसल दे मिसल दे विच जेडे कोडस्वार लचो कम कर दे सी गेंड़े तबादार है क्योंकि अन्ना नू गिफ्ट दिता है इन इनना विस समीन ता वह सर्विस सद्देंदिक है क्यों ये मिसल कि चीफ कई अंड़ रणिन को क्में एनन कि मिलें ज़ेडीं डी ऴी में भी जमीर कि व्याशा तो सो दे सकदा सी एदा करके कंटीनु भी चाल सकदा सी बट अगर उचाए तब फेड डिरेक्ट अपने अंडर काड़ सकदा सी और उस तबादार दी मरंतो बाद किसे होर नुए गिफ्ट दिती जा सकदी सी ठीक है इस तो बाद गल कर रहा आपा जगीरदारी सिस्टम दी राइट नुए जो मिसल दा चीफ है गया ओ जमीन दिन्दा सी गां गिफ्ट दे वजो राइट तेजे जमीन अब स्वरी मिसल दे चीफ नो अगर जुरूरत पए लोड पए ताव एन्ना दे कोरों वी तबादारा दी तरह सेवा लै सकदा सी गां है ना पर मेंगल की है मेंगल एह ग कि रहे हैं हैना ता इस करके फेर एन्ना ओन्ओं दे बदले चीफ सेवा यानि कि actually chief दीने अकुल कि मिसल दी सेवा करनी पेंदी सी कोडसवरी दावी काम करना पेंदा सी ठीक है फर ईन्दी विच यानिकी जगीर दार और तबादार चैन्ना दोना दे विच फरक है एन्दमी तुकडी राख सकते सिगे राइट जेडे की अपनी जमीन दे विचे जदो इना खर्चा वगरा हुंदा सी ठीक है ते उस्तो बाद जेडा भी प्रॉफिट बचदा उस्तो बाद ता ओंदे नाल ए ना कुडस वारां दी टुकडी नू पैसा भी दे दिन्दे सिगे यानि कि स मिसल दे चीफ है गया है उनना दे अंडर आजेगी डिरेक्टली अना दी जमीन है ना ओके ताहू ने थे की गल कर रहा हां जी एथे आजन दी है बारा दी आब बारा मिसला एनना दे तुसी नाम एंड जेडे एनना देना रिलेटेड पर्सन ने की लीडर जादा तर ए पु ताह देखो एता वैसी सिंपली याद हो जाना है फूल किया एंड फूल सिंग ठीक है ना एदा करके डिरेक्ट याद कर लोगे उस तो बाद गल कर रहा है सी आलू वालिया मिसल दी ताह एनननू भी याद करना बहुत इजी है एदे की लीडर रहनगी जी जसा सिंग आलू घ्चार की तो ब्ण गल कर रहे हैं windows when he is media 실ive in नाम लेया जाना डालाएं ठीक है इस तो बिना एस देविच्ट जो लीडर पूमा सिंग हागे ने ठीक रह आधी रोल सिगा ठीक है भी अच देविपरी प देविपरी यानिक़ पांगी रिए ना याद रख रहे हैं ना इस त इस तो बाद पंगी मिसल दे विच एक होर नाम है जो बहुत ही जादा इंपोर्टेंस चगदाया एथे नी लिख्या होया चज्जा सिंग ठीक है एनना दावी नाम तुसी नाल देनाल याद रखना है किसे भी ट्रिक देनाल याद करो बट तुसी एनना सारें दे नाम जरूर क्रिशन जी नुकर नहीं जी बहुत है तो उननाद दी जद इनाल तुसी याद राख सत्टे हो कि कनईया मिसल दे हैड ट्राल याद नैंगे जैया सिंग रैंगे और उन्यमिसल पर जिस दिन और सदा कौर भी बिलॉंग करने जिन्ना दे बारे वीच ऐसी पढांगे जदों व्होठी महराजा रञे शिंघ बारे पड़ांगे ठिक है इस तो बाद आ जान्दी है राम घडिया मिशल ठिक है और लुब युट लुख प करने के ओ के सिंघ पूरिया मिसल दी ठीक हैं और जेड़ी ए सिंग पुरिया मिसल है एस नो एक होर नाम दिनाल जाने जान्द है केड़ी जी फैजल पुरिया मिसल भी इसे नहीं बोल देने ओके और जेड़े नवाब कपूर सिंग हैं ए फैजल पुरिया या फिर सिंग पुरिया मिसल दिनाल बिलॉंग क भीतता सी गाहना नवाब कपूर सिंग नौ अच्छी तरह याद रखना इस तो बात आज आंदि हैं पंच गड़िया मिशन थिक है था जरी पंच गड़िया भी है ठीक है एंनौ एक और नाम तो जाने जान्द सी करोड सिंगिया मिशन थिक है तब शुरू-शुरू दे विच सरदार करोड सिंह राइट करके नूँ याद रखना है तुछ पंज गडिया करोड सिंह राइट इसला ग़ल कर रहे हैं इंट निशान वाली मिसल जो है एंधे हैं टाइटकोन हो जानंगे धसौनदा सिंह व्राइट फाउंडर ऑंडर जो है गया है दसौनदा सिंह गिल ऊंस किस तरह याद रखोगे देखो अस्यों पढ़ दाग अच्छे हैं ता जड़े निशान है गिनी है ना अपकी कहने है दस उर्पए में दाग धुल जाएंगी एड आम दी हुंदी है तो याद रखोगे दस उर्पए दिनाल की होजेगा जड़े निशान है तुल जानगे जड़े एंसेस्ट्र जाएं ठीक है ए सारे शुकर चक्या में सल तो ही बिलॉंग कर दे सी ओके हां जी ता एंदे जड़े हैड मनने जान दे है को जी चड़त सिंग मनने जान दे है बट समटाइम्स की हुंद है तो अनू ना चड़त सिंग नाम ना देके एथे दिता जाए गाता ओ ता नू नौध सिंग नाम दे सक्था है ठीक है तक तिनुह नाम आंदेनाल तुसी याद रखोगे एंड़ी सी केड़े केड़े नौध सिंग बुद्ध सिंग चड़तशिंह करेंगे शुकर चक्या में सल देनाल और महाराजा रजी सिंग जो हंगे है एंड़ी बि ता डाली दे उपर ही लगया होया है गुलाब लगया होया है ता डाली वाली मेशल एक When believe we love उके हज़ऊा याद ही तो नाकः है न्र comics Blake' पाया हीरे दा कोका पाया हुया। ठीक है इस तरह करके याद राख सकते हैं या फिर ना कोई ना निकरदा किन्नू हीरे नू ठीक है। किसे भी तरह याद रखो नकई मिसल जो है एंदे फाउंडर रहांगे हीरा सिंग। आफ्टर देट आजन्दी जी शहीद्दा मिसल फेरी इंपॉर्टेंट मिसल एक एडिया जी बाबा दीप सिंग ठीक है ता बाबा दीप सिंग जीदा नाम भी सिख हिस्टी देविच बहुत ही जादा मानते सतिकारना लेया जान्द है ना ते सिंग शहीदा गुर्दवारा ए एक स्टेट्स अफेर देविच इंपॉर्टेंस रखन गिया थीक है तैना सारिया नुहीं तुसी याद रखना है पहला मैंने कोशन आंसर दी फॉर्मेट देविच दिता हुए है माई देशां को और एक केड़ी मिसल तों बिलॉंग कर देशी ता ए हो जाएगी जी शुकर चकिया मिसल है जिस तों महाराजा रंजी सिंग्दी फामिली बिलॉंग कर दिया है राइट ओकी ता एना जो चड़त सिंग्दे वाइप सीगे कौन माई देशां को और एंड महा सिंग्दे कौन हो जानगे मदर ओल राइट आफ्टर देट रानी सदाक और एना दी मिसल केड़ी सी ताए रहेगी जी कनहिया मिसल राइट देखो एक कनहिया मिसल दे चीफ रहे नानमे तो लेके 1791 तो अठारा सो इकी तक क्यों क्योंकि एना दे हस्पेंड सी ना जो गुर्बक्ष सिंग्दे कनहिया ओना दी ड्रेथ होगी सीगी और एस करके फेर एना ने एस टा ता ए जो हगी निना ए मदर सी गे किन दे महारानी दतार कौर दे दतार कौर को न है ए महाराजा रंजी सिंग्जी दे वाइफ सी ऑके जिन्ना दा बाद देविच ए नाम बदले गया सी एक्चुले न मेड़न नेम ए लिगा तो देखो की हो या झो ए जेडğin माहराजा यह है तॉन ces сейчас मांजी हैए शुँझान दूर करंदल है अन दानाम राजर ना पूच्छाू जाए कि दतार पूच्छा जाए ता याद रखोगे कि दतार कॉच्छ महा राजा रंजी सिंह इंग्च्सु लाल्गी आपकी। नेक्स्स क्विशन है वो वोस दे यंगेस्ट वाइफ ओ महराजा रंजी सिंग देखो क्या जान्द है कि महराजा रंजी सिंग जी ने पलिटिकल रिजल्स करके काफी सारे महराजीस करवाईया सी और आते पुछा गया है कि उनना दी सब तो छोटी वाइफ उनना दा नाम की है ता याद रखना है महराजीस जिंद को रेन दा नाम रहेगा और सिख एंपायर दे विच एननने 1843 तो लेके 1846 तक दा जो है राज किता सी और एक इनना दी मदर सिगे ए सिगे महराजा दलीप सिंग दी और महराजा दलीप सिंग कौन है जेडी के सिख एंपायर दे विच लास्ट रूलर बनननगी है ना चाहिए यो पपेटी सिगे अंग्रेजना दे लही है ना बट फेर भी दलीप सिंग लास्ट हो जानगे एननना दी मदर सिगे कौन महरानी जिंदकौर ठीक है महरानी जिंदकोर नूँच्ण पौपुलरली के डे नाम तुम बिलायये ज slippery hah महरानी जिंदा क्सेड़ि основ कि यह बहुत ही जादा ब्रेव सिगे है याद रखन है जिन्दा महारानी जिन्दा क्योंकि यह बहुत ही जादा ब्रेव सिगे राइट याद रखने आफ तर दाट मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेशन जडे ब्रिटिश है उन्ना महारानी जिन्द को और नू केड़ी नाम दिनार डिस्क्राइब किता सी ता यह किरेगा जी दा मैसलि यह रोमन दी एक एंपरेस सी सौरी ता यह न ने अपने हस्बेंड नू भी एग्जेक्यूट करवाया सी गा पर बहादर बोसी उन्ना दी बहादरी दे किस्यां दे नाल ही एन्ना दा नाम दी जो है मैसल इना उफदा पंजाब रख्या गया सी महारानी जिन्द कोर्दा ओक देखो एन्ना ने ए टाइटल 2nd of December 1840 नू अपनाया सी और असी हुने किता सी कि महाराजा रंजी सिंग तो बाद गद्धी ते कौन बैट देया है रूलर कौन बन देया है खड़क सिंग है ना ते खड़क सिंग दी वाईफी सी कौन महारानी चांद कौन और नो ने हाल दिय है मदर सी ओके ओर राइट इस तो बाद हो नसी आजानेया महाराजा रंजी सिंग दे बारे दे वीच पड़न देली अगर तो सी देखोगे महाराजा रंजी सिंग नू पॉपुलरली बोले जान्द है शेरे पंजाब या फिर लायन ओ पंजाब और ए सिख एंपायर दे पह चली गई सी ता निगान दी खतम होगी सी एक आख दी देन एना ने अपनी जिंदगी दी पहली बैटल अपने पिता जी देनाल मिलके दस साल दी उमर दे विच लड़ी सी ठीक है और एना ने 21 साल दी उमर दे विच जो पंजाब दे महाराजा दा खिताब हासिल किता सी महाराजा रंजी सिंग जी नू केड़े केड़े नामा देनाल जाने आ जान्द है महाराजा ओफ पंजाब महाराजा ओफ लाहोर क्योंकि उस टाइम तरह नू पत्या है पाकिस्तान वाला पंजाब भी जो है जो है इंडिया दे हिस्ता हुंदा सी याना कठा हुंदा सी देन सरकार खालसाजी, Head of the State, Lord of Five Rivers, क्योंकि उस टाइम पांज दर्यामा दी, जो है, लैड किन्नु मन्ने सी, पंजाब नू, ते पंजाब दे लोड किन्ना नू मन्ने जान्दा सी, महराजा रंजी सिंग नू, इस दे नालनल एन्ना नू, सिंग साब भी बुलाया जान्दा सी, All Names एचीनू, केडी जगा ते गुजराम वाला पाकिस्तान दे विच, डेथ होई है, जोन 1839 लाहोर दे विच, ओके, देन महराजा रंजी सिंग जी ती समाद्धी, वेरी इंपोर्टेंट क्यूशन, महराजा रंजी सिंग जी ती समाद्धी किते हैं, लाहोर दे विच मिलेगी पिता जी दा नाम सर्दार महा सिंग, मदर दा नाम राजकौर, और मदर दा नाम जो राजकौर है, एनना नू की बोल दे सी, माई मलवैन, हुन तो सी मैननू है थे, कमेंट सेक्शन विच दसना हैं, कि माई नकैन किना नू बोल लेया जानदा सी, ठीक है, ता माई मलवैन क् कि एह गाजपूर सिंग जो है गेने ना, जीन्द मालवा तो बिलाउं कर दे सी, और ना दी बेटे सी, इसलिए एनना नू फेर माई मलवैन बोल दे सी, राइट, एनना दा बच्पन दा नाम बुद्ध सिंग, केडी मिसल तो बिलाउं कर दे सी, शुकर चक्या मिसल तो, दे एनना ने फॉर्मल एड्यूकेशन नहीं लिए, स्कूलिंग नी होई एनना दी, ओके, आफ्टर दाट, एनना ने जिन्नियां ने सिख मिसला सी गिया, सारिया नू नू एकठा किता सी, देखो, ता नू पता है, बारा सिख मिसला सी, हैना, चाहे आसी कहनने हा, कि दल खाल सा एनना सारिया मिसला नू बिला के बंदा है, बट फिर वी ए जो मिसला है गिया ना, एनना दे विच काफी सारे मातपेद है गे सी, बिल्कुल भी अद्दा नी सी, कि हंडर्ड परसेंट आना दे यूनिटी है, ता फिर सिख मिसला नू यूनाइट किस ने किता, महाराजारण जी सिंग ने, और एक क्वेशन होर आन्दा हुन दाया, कि केड़ी सिख मिसल है, जिसनू की पहला स्टार्टिंग दे विच एक्चुल मिसल मन्या नी जान्दा सी, ठीक है, ता ए रेगी फुल्किया मिसल, ओल राइट, एनना ने पहला अंग्रेजा दा ही साथ दिता, और ए पहला दी उमर दे विच एनना दा पहला व्या किना नाल हुन दा है, महताब कोर नाल, राइट, महताब कोर सदा कोर एंड गुर्बक्ष सिंग दे की सिगे बेटी सी, ओके देखो एनना दे स्टोरी याद रखनी है, कि जेटे महाराजा रंजी सिंग और महताब कोर दी अपने मदर दे नाल है, यानि कि रहे ही अपने मदर नाल है, है ना, ता इसलिए फिर एनना दोना दी जो मैरिज है, वो जादा सक्सेस्फुल नहीं सी, ओल राइट, एंड 1798 दे विच फिर महाराजा रंजी सिंग दे मारिज हुन दिया, दतार कोर दे नाल, असी हुने दार कोर ओही ने जिनना दा जो एक्चुल नाम है, ओ सिगा राजकोर, एंड महाराजा रंजी सिंग दे मदर दा नाम भी राजकोर सिगा है ना, इस करके फिर कन्फूजन दूर करन दे लही, महाराजा रंजी सिंग ने एनना दा नाम की राखता सी, दतार कोर राखता सी गा, और और ए केड़ी Mississippi न कहीं मिशल तो भीलौन कर दे सी और ए न दी बेटए दा नाम की है खड़क सिंग को ने गिया ए है बिलकुलर महराजा रंजी सिंग तो बाद गदी समबाली थी ठीक है तो इसारे फैक्त बहुत इंपोर्टेंट है याद रख दी जाना इस तो बाद गल कर रहे हैं दलीप सिंग दी दलीप की सिंग को ने गया है ए जिन्द को और दे बेटे ने और ए की बने है ए लास्ट रूलर बने सी गे राइट ए वाली जो इयर है न तो अडली इंपोर्टेंट है याद रखना ओके 1801 वीच जो रंजीज सिंग है एन्ना ने अपने आपनो महाराजा ओफ पंजाब दा टाइटल दिता सी गा ठीक है और फिर एन्ना दी जो जो सेरेमनी होई सी राज तिलक वाली ठीक है फोमली एक इन्ना ने किती सी बाबा साहिब सिंग बेदी ने किती सी गी जो की शिरीगुर अन्ना दा जो राजपाग सी गा उन्नु की की बोल ले जैना सी सरकार खालसा बोल ले जैना सी गा अड़ अन्ना दा जैका दर्बार सी कोट उसनु बोलते सी दर्बार खालसा ए 95 और महाराजर रंजीस सिंग जीने वी कोयंस चलाए सि जिस तबाँ दहन पता है बár बहादर ने शिर्गुरु नानक देवजी दे नाम और शिरगुरु गोबिन सिंघ जी दे नाम देवपर कौइंश चलाए जुद आही इसा 2 माहराजा रंजी सिंग्हयद ४ॉस 小 तारा सो दोधे विच एन्ना ने अमरीसर नुँपंगी सिख मिसल जो है एन दे तो लैले आ सी गा ठीक हैा ओल राइट इस तो बाद सी गल करने यां 1790 मेय दे विच गी होया सी 1790 महाराजा रणजी सिंग ने लाहोर नु नु खॉंकर किता सी, ता ए वहला साल का अडे कोल पुछ सिया जा जानगा है की कदो महाराजा रणजी सिंग ने लाहोर नूं कॉंकर किता तैस्तारासो नडीन वे देविच ठीक है ऐस टाइम एनना ने अफगान दा लीडर सीगा जमान शाँ ठीक है उन्नों एनना ने हरा दिता सीगा इस तो बाद हुना सी गल कर रहे हैं एनना देख कुछ ट्रीटीज दी जिन्ना देबारे वेच डेफिनेटली क्वेश्चन जान दे हुन दे हैं ठीक है क्योंकि जित्ते वी युद्ध हुन दे हैं एनना नों खतम करन दे ली फिर ट्रीटीज साइन कितिया जान दी हैं है ना तब फिर महाराजा रंजी सिंग ने जो ट्रीटी ओफ अमरिच सर किती एक केड़े साल च किती गया है इस यर विल बी इंपॉर्टेंट ओके एटीन जीरो नाइन दे विच किती गई और ए ट्रीटी ब्रिटिश इस इंडिया कंपनी एंड महाराजा रंजी सिंग दे विचकार होई सी ते ब्रिटिश वाली साइड तों साइन की ने किते चार्स टी मेटकैल्फ ठीक है दूसरी साइड सी गई महाराजा रंजी सिंग एज ट्विटी दे विच की बोलना गया कि जड़ी सत्तनु जनदी है उन्नों असी सिखा एंड अंग्रेजा दे विचकार बॉर्डर लाइन मान लांगे ठीक है ते एदा जड़ा नोर्थ वाला पार्ट होएगा उस दे विच सिख जो है राज करनगे और एक अधी वी साउथ वाली साइड नहीं आनगे ठीक है तो जड़े बृतिश एगे ने ओ की करनगे ओ साउथ वाली साइड रहाँगी और इस तो बाद अगली ट्रीटी देख रहें ट्राइप्रटाइट ट्रीटी 1838 दे वीस खोगी यानि की तिन एदनदियां कोम हो लगी या तिन एदनदियां पार्टीस हो लगी जिनन दे विच कारेछ ट्रीटी किती सिंग हगे नहीं इंडर्स बैंक दे राइट वाली साइड दा जो एरिया है एक लेम करन दिता जाओगा राइट इस तो बाद एक क्वेशन आदा हुंदा है केड़े वाला की जेड़े हरी सिंग नलुआ सिगे है ना एंडी जो डेथ है केड़े बैटल दे विच होई सी ता य इन दे विच का रहा है अफगान एंड शिक्स दे विच का रहा है और जेड़े अफगान है गे नहीं ए लगातार सिखांदे करके अपनी टैरेट्रीज नूँ खोर रहे सिगे ठीक है इससे करके फिर एना ने लडाई किती एंड 1836 दे विच जो हरी सिंग नलुआ है एना न इना दी देथ हो जान दी है जमरूदे लडाई दे विची ठीक है इस तो बाद आसी देखना है कि महाराजा रंजी सिंग दी कॉंट्रीबूशन की की रही है सब तो पहली चीज जेडा गोल्डन टैंपल है हरिमंदर साहिब है अमरी सर्द विच ठीक है एन दे विच जो सोन चड़ाया गया सोने दा पानी कवर किता गया एं महाराजा रंजी सिंग जे ने किता सिगा ठीक है नमबर वन नमबर टू एनने हजूर साहिब दा जो गुर्द्वारा है नंदेड दे विचे ठीक है एनना दे फंडिंग किती सी और तो उन्हों पता है एं सिखान दा तक्त ह है ना ओकी महाराष्टरा दे विच्छाय है गया और नंदेड साहिब ओही जगह जित्त है गुरू गोबिं सिंग जी र evalu के सी और असी हुणे किता सी नंदेड साहिब है नंदेड दे विचे बंदा सिंग बहादर दी मुलाकाथ भी शेरी गुरू गोबिं सब्राइज्ट किता है और इनना ने एक फ्रेंच जर्नल एना दी सरकार है वो देविच तौनों दिखेगा कि ना आता है किसे तरम नू जो है या रिलीजे नू मंदिया कि एक ही साइड अगर खुद सीख है एना मतलब ही निया कि सारे सिखोने चाहिए यह बाकी तरमादा भी सतिकार करेंगे राइट नमबर टू कि एना ने ना के सिर ही कोमा तो मिल जाने ओके ता फोरन मिनिस्टर को नहें फकीर अजीज उदिन यह बड़े अजीज सी क्यों कि फोरन जडियां बाकी कंट्रीज यह और ना दिना लेना दे रिलेशन अच्छे बना के रख दे सी त्वर्कित याद रखो और राइट आपट दर फैनाइनस मिनि मिनिस्टर् त्यान चंद महाराजा रंजीज सिंग इन टोटल 12 डिपार्टमेंट बनाये होए ठीक है जिनना देविचो चार बहुत जादा इंपोर्टेंट है जिनना बारे पुछ्छा जन्द है पहली है दफ्तर ए मवाजी ठीक है इना सेलरीज दिन्दे हुन्दे सिगे सिविल और मिलिटरी ओफीशिल्स नूँ ठीक है उस तो बाद दफ्तर ए तुझी हाथ ए किया जी ए ना जिननी वी रॉयल फैमिली हुन्दी सी उना दे मेंटेनेंस दे एक्सपैंडिचर दे रिकॉर्ड्ट रख दी सी दैन दफ्तर ए रोज नाम्चा एक जरात एक है ए मैंटेन करदे सी गे डे टुदे एकसपैंडिचर जनू ठीक है एठ एगा एक राजाध ठीक है सॉरी ऑगी आफटर एक दाट दफ्तर ए आब पूरा एंपायर पहला प्रोविंस लाहूर सेकेंड मुलतान थर्ड कश्मीर फोर्थ है पेशावर ठीक है और एनना दे प्रोविंसी दे जड़े गोवर्नर हुंदे सी उनना नू बुल दे जन्दा सी नाजिम और हरी सिंग नलुआ जो है गया है एक इत्थे दे गोवर्नर सी पेशावर दे वेरी इंपॉर्टेंट नू मी आफ्टर दैट महराजा रंजी सिंग ने कुछ मेंन पोस्टां दितियां हो यह सिंगिया एनना दे नाम याद रखने है उस टाइम हैड ओफ स्टेट नू बोल दे सी नाजिम और जिड़ा रेविन्यू ओफिसर हुंदा सी गा जिमनी लगा के आसादा सी ओके नाजिम आफ्टर दैट विलेज दे हैड नू बोल दे सी पत्वारी और चौधरी देन लंबड़दार हुंदा सी गां मुकद्दम एंड हैड ओफ सिटी एक नू बोलेया जांदा सी गां कोतवाल नू राइट इस तो बात देख रहे हैं बा बाद शाही मस्जिद देविच जो की लहोर देविच मिलेगी राइट इस दे नाजना निच्चे जिन्या में तो नू थामा दितिया हुई है ठीक है जौला मुखी देन जगनात पुरी बनारस हरी द्वार देन दरगा ओफ मियामीर लहोर देविच है देन बाबा फरीद द बर्थ प्लेज पाक बटन शरीफ एनना सारियां ही थामा नू ग्रांट सितियां से किया महराजा रंजी सिंग्ची ने ठीक है ता ऐस मस्जिद दा नाम याद रखना कि जिद्दा ही राजा बने ता एनना ने जो लहोर देविच बादशाई मस्जिद है उत्थे जाके प्र जडों फसलान दी कटाई हो जान दी उस्ते बेज दे उपर देख्या जान दा सी किन्नी फसल हुई है उससे दे बेज द लोपर फिर एवला टैक्स जो है फिक्स किता जान दा सी है ना और बिलकुल जड़ो ना राजपाट स्टार्ट होया सी ओधू एननो इंट्नी गिता सी बताई ओ सिगा जदों फसलां दी कटाई तो बाद दिख्या जान्दा सी कि किन्नी फसल होई है और ओन दे बेज़ दो पर टैक्स होंदा सी है ना यानि कि लोग बता दिन्दे सीगे कि माहराजा साधी ऐन्नी फसल होई है बताई हो गया देन जो कान कुट है उस दे विच की उन्दा सी हले फसलां खडियां होई है उन्ना दी बेज़ दो पर आईडिया लगाले जान्दा सी कि किन्नी फसल होगी और ओदे बेज़ दो पर टैक्स जो हैं लेले जान्दा सी है ना और एनना दा टेक्स टू फिफ्ट तो लेके वन थर्ड उफ दा प्रोड्यूस जो एक साल दे वीच हुंदी है उन्दा पार्ट रहनदा सी ठीक है और एनना दा लैंड रेविन्यू साल दे विच दो बार इकठा किता जानदा सी गा असे हुने ही किता कि जो revenue इकठाव करने वाले officer सी उन्हादा नाम हुंदा सी का करदार and उन्हों subordinate करन दे लिए यानि की उन्हादी help करन दे लिए कोन उन्होंदे सी मुकद्दम है ना कानून गोज और पतवारी ठीक है ए तुसी सारे दे सारे important trend के तवाड़े लिए याद रखने ने ठीक है ताहुन असी महराजा रंजी सिंग दे बारे दे वीच वी सब कुछ खतम कर दिता है ना हले भी साड़े सिख हिस्टी पाई है जदो सी करांगे छोटा कल्लू कारा फिर असी करांगे वड़ा कल्लू कारा एंड जो एंगलो सिख वार्ज होई है ठीक है उनना दे बारे दे वीच डिटेल करांगे एस दे नालफे साड़े सिख हिस्टी खतम हो जाएगी फेर असी ब्रिटिश इस्ट इंडिया कंपनी दे अगले पार दे उपर चाल जा मंगे ओके हां जी आई होप के तौनो आजना लाक्चर समझ आ गया हुएगा ठीक है अगर समझ आया है डू लाइक और गिवा थम्स अप ओके अगर नहीं आया कोई प्रॉब्लम नहीं इस देन आल तो आनो बहुत जादा डिटेएल देवेज समझ आ जाएगा ठीक है ठीक है थैंक यू सो मच और यास वन इंपॉर्टन थिंग फॉर लीव यू कि ऐस संडे नू ना की होएगा देखो संडे नू मैं तो आनू अक्टूबर मंथ दे जो मंथली करंट अफेर है एननों प्रोवाइड करना है यानि कि पूरे महीने दे करेंट अफेर्ट तो आनों मिल जानगे ऑक्टूबर दे विच्छ और असी फिर ऑक्टूबर देन सेप्टेंबर ऐस तरह करके ऑगस्ट एदा पिछे जान दे जामांगे ठीक है ऐस तरह करके कोशिश कर लांगे असी श तो आनों आज यूजिल वीकली करंट फेर मिलेगा ठीक है थैंक यू सो मच फो लस्निंग हाव नाइस ताइम सशिकाल बाबाई